जय हिंद। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे आपकी जो ज़मीन है वह इस सर्वे में किसी भी कारण से किसी दूसरे व्यक्ति के नाम पर चला जाता है, तब आपको क्या करना चाहिए। इसमें हमने आपत्ति लगाने का एक प्रावधान रखा गया है और यह आपको समय सीमा के अधीन ही लगाना होता है। अतः इस सर्वे में आप लोगों को थोड़ा जागरूक बन के रहना होगा। यदि जागरूक नहीं बने तो फिर बाद में आपको कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाना पड़ेगा। तो चलिए समझते हैं कि यदि आपके ज़मीन का फिर भी जागरूक रहते हुए भी यदि किसी कारण से आपको पता नहीं चल रहा है और आपका प्लॉट ये किसी दूसरे व्यक्ति के नाम पर चला जाता है, तब आपको क्या करना चाहिए। यदि आपको पता चलता है कि यह ज़मीन आपका किसी और व्यक्ति के नाम पर चला गया है, खानापूरी वगैरह भी हो चुका है, तब आपको क्या करना होगा, इसी पर आज हम विशेष चर्चा करेंगे। यदि इस तरह की और भी कोई समस्या है तो आप हमको अपना सवाल हमको कमेंट बॉक्स में सजेस्ट करें, उस पर हम रिसर्च करके वीडियो बना देंगे। फिलहाल का जो टॉपिक है इस पर हम चलते हैं, इस पर देखते हैं आपको क्या करना होता है। सबसे पहले आपको इसके अगेंस्ट में ऑनलाइन शिकायत करना होता है और वो शिकायत पर क्या प्रक्रिया अपनाई जाती है, अमीन कैसे उसका जांच करता है, क्या करता है, ये सब हम आपको बताएंगे। इस पर जब आप आपत्ति करते हैं कि यह हमारी ज़मीन है, सभी साक्ष्य लगाते हैं और बताते हैं कि यह फलाने किसी भी कारण से किसी दूसरे व्यक्ति के नाम पर यह चला गया है, तब क्या होता है, जब आप शिकायत करते हैं तो आपका एक रिकॉर्ड खुलता है। रिकॉर्ड इस तरह का आप देख सकते हैं। इस पर सारा आपका जो वाद संख्या ऑनलाइन मिलता है वह वाद संख्या भी लिखा गया होता है, ठीक है। इस पर सारा डेट वगैरह सब कुछ लिखा गया होता है। इस पर आपका नाम वगैरह, ज़मीन का डिटेल सारा चीज़ लिख दिया जाता है। यानी कि आप जो अपना शिकायत ऑनलाइन करते हैं उसको वहाँ पर बैठा हुआ स्टाफ उसको जो है रिकॉर्ड में कन्वर्ट करता है, यानी उस पर उतार लेता है कलम से, जैसा आप यहाँ पर देख रहे हैं। इसके बाद क्या किया जाता है कि इस पर जो है कर्मचारी से रिपोर्ट मांग किया जाता है कि आप इस पर बताइए आपका क्या कहना है। वो जो कर्मचारी है देख रहे हैं कि उसका जो है रिपोर्ट है, कर्मचारी स्थल पर जाते हैं, सभी दस्तावेज की बारीकी से जांच करते हैं। जांच करने के बाद वह अपना इस तरह का एक रिपोर्ट बनाते हैं और वह रिपोर्ट बनाकर बंदोबस्त पदाधिकारी जहां पर आपका शिकायत पहुंचा है वहां पर चला जाता है। यहां पर देख रहे हैं कि केस नंबर भी यहां पर डाला जाता है और इसके आलोक में वह जांच करके अपना जो है रिपोर्ट प्रस्तुत करता है वहाँ शिविर प्रभारी को। शिविर प्रभारी इस जांच प्रतिवेदन के ही आधार पर, जैसा आप यहाँ पर इसको अच्छा से पढ़ लीजिए, वीडियो को रोक करके हम थोड़ा स्लो मोशन में इसको चलाते हैं। आपको यदि पढ़ना है रिपोर्ट में क्या सब आता है तो आप पढ़ लीजिए, हम वीडियो में बताने लगेंगे तो ये थोड़ा लंबा हो जाएगा। यदि दिक्कत हो रही है तो आप वीडियो को रोक करके आप देख सकते हैं इसको। यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें जो है लिख दिया गया है कि वादी जो इसमें जाँच उपरांत पाया गया है कि उसका जो खाता खेसरा है वो रैयती खाते से है और जिस पर वादी का दखल कब्जा भी है, इसलिए वादी को जो है पुनः, यानी जिसने ये शिकायत आपत्ति किया था, ठीक है, लिखा गया है कि वादी को दिया जा सकता है, इसमें भी दस डिसमिल पश्चिम से काट कर दिया जा सकता है, जैसा उनका दस्तावेज था उनके आधार पर इनके समस्या का समाधान यहाँ पे कर दिया गया है।
ये अमीन का रिपोर्ट हो गया। यह जब अमीन का रिपोर्ट सर्वे कार्यालय में यानी कि सर्वे कैंप में आता है शिविर प्रभारी के पास, तो उस पर वह एक आदेश पारित कर करते हैं। यहाँ पर आप उस आदेश को भी पढ़ लीजिए। इसमें लिखा गया है कि अभिलेख उपस्थापित किया गया है, अंचल अधिकारी या संबंधित से पक्ष के प्रतिनिधि एवं पक्षकार उपस्थित या हैं या अनुपस्थित हैं। विशेष सर्वेक्षण अमीन के प्रतिवेदन का अनुशीलन किया गया, संबंधित पक्षों को सुना, जिसके आधार पर आज दावा आक्षेप से सहमत होते हुए तरमीन की आवश्यकता प्रतीत होती है, जिससे स्पष्ट होता है कि वादी को साबिक खेसरा से बने हाल खेसरा इतना, यानी ये पुराना खेसरा का जिक्र किया गया है और ये अभी जो नया खेसरा बना है ये नया खेसरा का जिक्र किया गया है, जो रैयती खाते की है, जो कि वादी को दिया जाए, यानी स्पष्ट कर दिया कि वादी को दिया जाए एवं इतना से ज़मीन काटकर दस डिसमिल भी देने के लिए आदेश पारित हुआ है। अब इसमें आगे देखते हैं क्या लिखा है। इसमें यह भी लिखा गया है कि दावा आक्षेप से सहमत होते हुए आक्षेप का दावा मान्य किया। खेसरा पंजी प्रपत्र छः ऑनलाइन प्रविष्टि में एवं नक्शा में तरमीन की आवश्यकता प्रतीत होती है, यानी तरमीन मतलब बदलाव, यानी कि चेंज करना जिसको बोलते हैं, यानी पहले जिसके नाम से हुआ था उसको बदल कर अब इसका नाम दिया जाएगा, उसी को तरमीन बोलते हैं। यदि रैयत दावाकर्ता इस आदेश से संतुष्ट नहीं है तो सक्षम प्राधिकार के पास अपील दायर कर सकते हैं। यह उसके लिए कहा गया है जैसे यह वादी यानी जो शिकायत किया था, ये वाला कंप्लेन जो व्यक्ति किया था, ये तो उसके फेवर में गया, वह भी एक व्यक्ति और भी इसमें है जो इसके नाम पर पहले बना था, अब तो काट कर इसके नाम से ट्रांसफ़र करके इसको देने के लिए बोला गया। यानी अब यदि यह पक्ष इस आदेश से संतुष्ट नहीं है तो इनके लिए कहा गया है कि प्राधिकार के पास अपील में ये जा सकते हैं। ठीक है, तो यदि इस तरह से भी आपका कोई समस्या आपका या आपके जानने वालों के साथ होती है तो बिंदास होकर बोलिए कि वो शिकायत करेगा और शिकायत में किस तरह की कार्रवाई होती है वो हमने आपको समझा दिया। यहाँ पर आपको सभी दस्तावेज लगाना पड़ता है। यहाँ पर देखिए इस शिकायत में भी इस व्यक्ति के द्वारा अपना सारा डिटेल जो भी केवाला वगैरह था वो सब इसमें लगाया गया है। आपको भी अपना सभी दस्तावेज के साथ ही आपको शिकायत करना होता है। बिना दस्तावेज के यदि आप शिकायत हैं तो उस पर कोई सुनवाई नहीं होती है और उसको अमान्य करके रिजेक्ट कर दिया जाता है, उस पर सुनवाई नहीं होती है, यानी ये अभिलेख ही नहीं खोला जाता है। उम्मीद है इससे आपको होने वाली परेशानी से निजात मिलेगी और आपको अपने समस्या का समाधान करने में मदद मिलेगी। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।